हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही ज़्यादा सुंदर फ्लावरिंग प्लांट जिसका नाम है जाफरी marigold. ये प्लांट marigold की ही ड्रॉप वैरायटी होती है। ये प्लांट बहुत ही ज़्यादा छोटे से होते हैं और छोटे ही प्लांट में काफ़ी सारे फ्लावर इसमें खिल जाते हैं और ये प्लांट देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर होते हैं और बहुत ही कम केयर में बहुत अच्छे से ग्रो भी हो जाते हैं। जाफरी marigold को आप किसी भी सीजन में ग्रो कर सकते हैं और इन गर्मी और बरसात में इनकी सबसे अच्छी ग्रोथ होती है और सबसे ज़्यादा फ्लावरिंग भी इसी टाइम पे होती है। ये प्लांट बहुत ही ज़्यादा इजी टू ग्रो प्लांट है। इस प्लांट की इस प्लांट को जो सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है वो है सनलाइट। अगर इस प्लांट को आप फुल सनलाइट में रखते हैं तो इसमें बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग होती है। इस प्लांट को आप छोटे बड़े किसी भी पॉट पे ग्रो कर सकते हैं। ये हर पॉट पे अच्छे से ग्रो हो जाता है क्योंकि इस प्लांट के जो क्योंकि ये प्लांट काफ़ी छोटे होते हैं इसलिए छोटे से छोटे पॉट में भी अच्छे से ग्रो हो जाते हैं। वाटरिंग की बात करें तो इस प्लांट में आप वाटरिंग तभी करें जब इसकी मिट्टी अच्छे से सूख जाए। अगर आप इसमें जल्दी जल्दी पानी देते हैं, जो इस प्लांट की जड़ें हैं वो नीचे से गलने लगती हैं। इस प्लांट में तभी पानी दें जब मिट्टी अच्छे से सूख जाए। ये प्लांट आप किसी भी जगह पे और कहीं पे भी ग्रो कर सकते हैं। ये हर जगह पे ग्रो हो जाए। वैसे तो इस प्लांट को फुल सनलाइट की ज़रूरत होती है, लेकिन अगर आपके वहाँ का टेम्परेचर 40 या 45 के आसपास हो तो आप इसको तीन से चार घंटे की ही सनलाइट पर रखें। अगर आपके वहाँ का टेम्परेचर नॉर्मल रहता है जैसे 30 के आसपास, तो आप इसे पूरे दिन की सनलाइट में रख सकते हैं। ज़्यादा गर्मी में आप इसे तीन चार घंटे की सनलाइट में रखेंगे तो वो काफ़ी होगी। और इस प्लांट में ज़्यादा फ्लावरिंग के लिए आप इसके जितने भी जो फूल सूख जाते हैं उन्हें तोड़ते रहें। जब आप इनके सूखे हुए फूलों को तोड़ते रहेंगे तो इसमें से जल्दी से जल्दी नई नई बर्ड्स आएंगी और जो फ्लावर का साइज है वो भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा आएगा। इस फ्लावर प्लांट को आप किसी भी बड़े गमले में जहाँ जिसमें आपने और कोई प्लांट लगाया है उसके किनारे किनारे लगा सकते हैं, क्योंकि इसके जो प्लांट होते हैं काफ़ी ज़्यादा छोटे होते हैं, वो बहुत ही देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। इस प्लांट को ज़मीन में भी ग्रो कर सकते हैं। ज़मीन में ग्रो करने में ये प्लांट काफ़ी ज़्यादा फैल जाता है और साथ ही देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। किसी भी अगर आप इसे क्यारी में लगा रहे हैं तो आप इसे झुंड में एक साथ लगाएं, तीन चार प्लांट झुंड में लगा के ये प्लांट बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगते हैं।
इस प्लांट को सीड से ग्रो करना काफ़ी ज़्यादा आसान है। ये बहुत ही आसानी से सीड से ग्रो हो जाता है। जब इसके फ्लावर अच्छे से सूख जाते हैं और जो उनकी अंदर सीड होते हैं बिल्कुल ब्लैक हो जाते हैं, तो इन्हें आप किसी भी मिट्टी पे ऐसे ही बिखेर दें तो ये बहुत ही जल्दी से ग्रो हो जाएंगे। इनके सीड को जर्मिनेट होने में पाँच से छः दिन लगते हैं। पाँच से छः दिन में ही इनके सीड जर्मिनेट हो जाते हैं। इस प्लांट को कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। इसकी छः इंच की कटिंग लेके आप नॉर्मल मिट्टी पे लगा दें तो ये इसकी कटिंग भी ग्रो कर जाती है। इस प्लांट में आप पंद्रह दिन में एक बार कोई भी फर्टिलाइज़र डाल सकते हैं, जैसे आप गोबर की खाद डाल सकते हैं या फिर सरसों की खली का लिक्विड बना के डाल सकते हैं। अगर आप गोबर की खाद का भी लिक्विड बना के इसमें डालेंगे तो ये इसके लिए अच्छा रहेगा। हर पंद्रह पंद्रह दिन में आप इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र डालें, इसमें अच्छी से अच्छी फ्लावरिंग होगी। अगर आपको फ्लावर बहुत ज़्यादा पसंद है तो आप भी इस प्लांट को अपने वहाँ पे ज़रूर ग्रो करें। ये बहुत ही कम केयर में और बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग देने वाला फ्लावर प्लांट है। और ख़ास बात यह है कि आप इसका एक प्लांट लाएंगे तो हर बार आप तो हर बार आप इसे सीड से अपने वहाँ पे खुद ही ग्रो कर सकते हैं। भी आप इस प्लांट को लगाएं तो झुंड में लगाएं। झुंड में रखे हुए प्लांट इसके बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगते हैं। जब इसमें एक साथ फ्लावरिंग होती है तो ये देखने में बहुत ही सुंदर लगते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।